अगर तुमने High School DxD देखा है तो तुम्हें ये वीडियो बहुत ही पसंद आने वाली है, क्योंकि मैं तुम्हें बताने वाला हूं पांच अंडररेटेड ecchi anime जो तुम्हें चेकआउट करने चाहिए। नंबर वन पे आता है Sekirei. This anime follows Minato. नहीं, ये नारुतो का फादर मिनाटो नहीं है, ये एक उन्नीस साल का लड़का है जो अपने कॉलेज के एग्जाम बार बार फेल करे जा रहा है। बट एक दिन मिनाटो को अचानक से एक लड़की मिलती है जिसके पास सुपर नेचुरल पावर्स है। ये लड़की मिनाटो को बताती है कि he is special, he has the power to strengthen girls with sexual touch. मतलब मिनाटो के छूने से ये लड़कियां इतनी स्ट्रांग हो जाती है कि ये आपस में लड़ाइयां करनी शुरू कर देती हैं। और ऑफ कोर्स ये ecchi anime है, इसका मतलब लड़ाइयों के बीच में बहुत इंटरेस्टिंग सीन्स भी आ जाते हैं। So if you are interested to see some bow chicka wow wow, ये anime तुम्हारे लिए बना है। सेकंड anime है Maken Ki. ये anime फॉलो करता है ताकेरू, जो हमारा परवर्टेड प्रोटैगनिस्ट है। ऑफ कोर्स हर ecchi में हमारा प्रोटैगनिस्ट परवर्टेड ही होता है। ताकेरू एनरोल करता है एक ऑल गर्ल्स स्कूल में, जो कि सरप्राइजिंगली अब कोएड हो चुका है, तो उसको एंट्रेंस एग्जाम्स देने की जरूरत नहीं पड़ती। जब वो स्कूल में जाता है उसको लगता है कि वाह मैं मजे करने वाला हूं, मैं लड़कियों को ताकूंगा, बट नहीं, ये स्कूल बहुत स्पेशल है। इस स्कूल में हर स्टूडेंट के पास एक स्पेशल आइटम होती है जो वो यूज कर सकते हैं एक दूसरे से मैजिकल फाइट्स करने के लिए, और इस मैजिकल आइटम को माकिन कहते हैं। ताकेरू जो सोच रहा था उसकी स्कूल लाइफ बहुत इजी होने वाली है, अब वो बहुत स्ट्रेस में आ जाता है क्योंकि उसको भी अपनी स्पेशल आइटम ढूंढनी पड़ेगी। तो अगर तुम जानना चाहते हो कि कितनी परवर्टेड हरकतें होती हैं in the process of Takeru finding his own Maken, you can check out Maken Ki. Number three पे आता है Keijo. जापान बहुत फेमस है उल्टी सीधी स्पोर्ट्स बनाने में, और ये उल्टी सीधी स्पोर्ट्स उनके anime में भी रिफ्लेक्ट करना शुरू कर दिया है, क्योंकि Keijo is a competitive sports जिसमें लड़कियां ढुमके मार के एक दूसरे को गिराने की कोशिश करती हैं। हाँ, मैं मजाक नहीं कर रहा, वो अपने बट्स और बूब्स यूज करते हैं एक दूसरे को रिंग से बाहर पुश करने के लिए। It's like sumo but for girls with big tits. The story follows Nozomi, जिसके पास बिग एसेट्स हैं क्लियरली, और वो अपने आप को इस कॉम्पिटिटिव स्पोर्ट में एनरोल करती है ताकि वो अपने फैमिली के लिए इसको जीत सके और बहुत सारा पैसा पा सके। So you can check out Keijo अगर तुम्हें टू डी गर्ल्स को एक दूसरे के ऊपर ढुमके मारते हुए देखना है, because ये शो काफी इंटरेस्टिंग है। नेक्स्ट आता है समुराई गर्ल। इस anime में दिखाया है कि जापान, जो कि बहुत सुंदर है और उसके लोग बहुत अच्छे हैं, has become threatened by international powers, and Japan के पास सिर्फ एक लाइन ऑफ डिफेंस है जो कि है मास्टर समुराई। मास्टर समुराई बनने के लिए आपको हाई स्कूल में एनरोल करना पड़ता है और वो पूरा हाई स्कूल मैनेज किया जाता है उसके स्टूडेंट काउंसिल से। अब पिक्चर में आता है मुनेकारी, जो मास्टर समुराई बनना चाहता है। स्कूल के पहले दिन में ही वो एक लड़ाई में फंस जाता है, बट अचानक से आसमान से एक लड़की गिरती है, उसको किस करती है एंड बूम, उस लड़की के पास मास्टर समुराई पावर्स आ जाती है और वो हमारे प्रोटैगनिस्ट को उस लड़ाई से बचा लेती है। And the rest of the story is the journey of these two trying to save Japan from rest of the world. और फाइनली आता है one of my favourite anime, Heaven's Lost Property. इसकी स्टोरी फॉलो करती है तोमोको को, जो कि एक highly perverted high school student है। उसका सिर्फ एक ड्रीम है कि वो अपने हाई स्कूल को पीसफुली जीना चाहता है बिना किसी टेंशन के। I like his dream but life is not that easy, क्योंकि एक दिन जब वो साकुरा ट्री के नीचे अपने फ्रेंड्स का वेट कर रहा होता है, आसमान से टपक पड़ती है एक लड़की जिसके विंग्स है। इस लड़की का नाम है इकरस। और यहां से तोमोकी की लाइफ में बहुत केओस आ जाता है। From crazy perverted pranks to occasional fights, इस anime में सब कुछ मिलेगा। सो, ये थी मेरी list of five underrated ecchi anime जो तुम चेकआउट कर सकते हो। इन पांचों को ऐड कर लो अपनी वॉच लिस्ट में। और अगर तुमने ये पांचों देखे हुए हैं तो मुझे कमेंट्स में बताओ कि तुम्हें इन पांचों में से सबसे ज्यादा कौन सा पसंद आया। अगर तुम्हें मेरी सजेशंस अच्छी लगी तो इस चैनल को कर लो सब्सक्राइब, क्योंकि मैं बहुत सारी anime वीडियोस बनाने वाला हूं। Thank you so much for watching the video and I hope कि तुम्हारा दिन ओपाई से भरा हो। Take care, bye.